हरे कृष्णा रादे रादे मक्तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे किशोरी कृपा चैनल में तो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो भी भोग हम लेटु गोपाल जी के सामने रखते हैं क्या वो भोग को सुईकार करते हैं क्या वो भोग लगाते भी है या नहीं हमें ये कैसे पता चलेगा कई सारे भक्तों के मन में ये सवाल रहते हैं कि हम भोग की थाली जैसे रखते हैं जियों की त्यों ही हमें मिलती है उसमें से भोग समाप्त तो होता नहीं है और अगर भोग समाप्त नहीं होता थाकुर जी भोग लेते ही नहीं है तो फिर हम उन्हें भोग लगाते ही क्यों है। और कई सारे लोग तो ये भी कहते हैं कि कहां तुम इस कल्योग में अंद विश्वास में पड़े हो क्या कोई मूर्ती भी भोजन घ्रेंड कर सकती है क्यूं करते हो ये बेबखोफी भगवान को तुम्हारे दी हुई किसी भी वस्तु की जरूरत नहीं है नहीं वो तुम्हारे दी हुए भोजन को स्विकार करते हैं और कई सारे लोग तो यहां तक कहते हैं कि दुकानदार के पास कितने सारे लड़ू गोपाल होते हैं क्या कभी उसको देखा है भोग लगाते हुए क्या कभी वो सबके लिए थालियां लगाता है फिर घर में लाते ही ऐसा क्या हो जाता है कि लडू गोपाल को भूक लगने लगती है और दुकान पर लडू गोपाल एक भी बार नहीं कहते हैं कि मैं भूका बैठा हूँ ऐसे ऐसे लोग ऐसी ऐसी बातें करते हैं और फ्रेंट्स इस टॉपिक को लेके कई सारे कमेंट आ रहे थे और कल रात ही एक भक्त का कमेंट आया तो मैंने सोचा क्यों ना इस टॉपिक पे एक वीडियो बना दिया जाए जिससे कि भोले भाले भक्तों की मन की ये दुविदा दूर हो सके और वो किसी भी तरह की बातों में ना आए तो फ्रेंट्स देखिए सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि सच में भगवान निराहार हैं निराकार हैं मतलब उनका कोई आकार नहीं है भक्त जिस भी रूप में उन्हें ध्याने लगता है ना प्रभू उसी रूप में उसके समक्ष रहते हैं उसे दर्शन देते हैं और उसे अपने होने का एहसास भी कराते हैं ठीक है ऐसे ही वो निराहार हैं उन्हें आपके किसी भी प्रकार की भोग सामगरी की जरूरत ही नहीं है क्यूंकि सब कुछ प्रभू का ही बनाया हुआ है पूरी सरस्टी के रचेता हैं गोविंध हमारे तो उन्हें आप दे ही क्या सकते हैं तो फ्रेंट्स पहले के टाइम में जब पूजा हुआ करती थी ना तो बड़े बड़े यग्य होते थे हवन होते थे लोग बनों में चले जाते थे जंगल में चले जाते थे भगवान की प्राप्ती करने के लिए और वो ध्यान लगाते थे लेकिन पूजा को सरल बनाने के लिए ग्रस्तों के लिए ये मूर्ती पूजा बनाई गई तो हम लोगों के भाव से ही भगवान मूर्ती में विराजमान होते हैं और हम भक्तों को आसानी परमात्मा से अपनी आत्मा को कनेक्ट करने के लिए तो ऐसे में जो भक्त होते हैं वो हर तरह से बस ये सोचते हैं मैं ऐसा क्या करूं कि मेरे प्रभू मुझसे प्रसन हो जाएं और सबसे अच्छा जो तरीका है वो है भोग सेवा आप अपना प्रेम भगवान को कैसे जता सक लगते हैं तो कहते हैं एक गुरू जी से उनके शिश्य ने ये बात पूछी कि गुरू जी ये बताईए हमें कैसे पता चलेगा कि जो भी भोग हम भगवान के सामने रखते हैं वो भगवान ने ग्रहन किया भी है या नहीं इस प्रशन को सुनकर गुरू जी एकदम शान्त हो गए उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया और सारे ही शिश्यों से उन्होंने कहा कि मैं तुमको एक इसलोग दे रहा हूं जो कि तुम सबको याद करना है और मैं थोड़ी देरवाद अभी आता हूं और आके तुम से सुनूंगा सारे जितने भी शिश्य थे सभी ने उस याद कर लिया जब वापस गुरू जी वहाँ पर आये तो उन्होंने सभी से पूछा कि इसलोग याद हुआ या नहीं सभी शिश्यों ने मिलके कहा कि हां गुरू जी हमने याद कर लिया लेकिन गुरू जी ने सिर्फ उसी शिश्य को अपने पास बुलाया जिसने की ये प किताब मुझे दो और किताब में देखते हुए गुरू जी बोले कि नहीं अभी तो तुम्हें अच्छे से याद नहीं हुआ है इस पर शिष्य कुछ देर सोचने लगा लेकिन फिर बोला नहीं गुरू जी आप कहें तो मैं दुबारा सुना दू मुझे तो बहुत अच्छे से याद हो गया है इस लोग तो इस पर गुरू जी ने कहा कि अगर तुमने इस लोग को अच्छे से याद किया होता तो वो तुम्हारी किताब में दिखाई ही नहीं दे रहा होता वो तो गायब हो चुका होता वो तो समाप्त हो जाता इस पर उस शिष्य ने कहा कि गुरू जो इश्वर होते हैं वो भी जब हम भगवान के सामने भोग रखते हैं तो सुक्ष्म रूप में वो उस भोग को ग्रहन करते हैं और उसको हमारे लिए छोड़ देते हैं जिससे खा करके हमारा मन और तन दोनों ही शुद्ध हो जाते हैं और फ्रेंट्स आप ऐसे भी समझ सकत है तो ऐसा तो सिर्फ हमारे प्रभू ही कर सकते हैं हमारे लिए कि वो लेकर भी हमसे कुछ लेते ही नहीं है वो सिर्फ देना जानते हैं और वो सिर्फ द्रश्टी भोग लगाते हैं हमारे प्रेम हमारे मन के भावों का भोग लगाते हैं जितने प्रेम से भक्त उन्हें कु भिलिनी के बेरों में क्या बात थी, कुछ भी बात नहीं थी, ये तो सिर्फ प्रेम की बात थी, जो की प्रभू उन बेरों से भी रीज गए, क्योंकि भिलिनी के मन में उनके लिए अथा प्रेम था, तो फ्रेंट्स उम्मीद करती हूँ, आज का वीडियो आपको अच्छा ल कर लें रादे रादे